अब आप देख रहे हैं यूटूब चैनल पहारी पाइक रैड्रोड तो दोस्तों आज हम रुके हुए हैं राम नगर में क्योंकि सुबह मॉर्णिंग में हमें तीन यहां से निकलना है और हमें निकलना है वैसे दोस्तों पॉड़ी जहां से मेरा जो बस्तना है जो पड़ाई मैंने की है तो उस स्कूल में मुझे जाना है कि हम ने सोचा क्यों यार एक दिन इस्टॉप किया जाए राम नगर में फुल मस्ति की जाए और सुबह कि इन जी राम नगर से निकला जाए तो अभी हम आप होटल लिया हुए यह रूम लिया बाए यहां पर हम रह रहे हैं और अब यह खाना भाना खा रहें तो मुझे ल तो दोस्तों यार चिकन हम भार से बना के लेके आए हैं और यह चिकन है एक किलो आदा किलो है ना एक किलो तो आदा किलो होगा इससे जाद हम खानी पाते हैं और यह खेरा हम लाए खुदी काटा है और यह हमारा देशीगी जो घर से लेके आए हैं प्यूर देशीगी और यह में गर से बनवा के लिए गया है कि पहाडी लोग है जब भी घर से भार्वाले हैं वो खुछ नब बना के देते हैं इस बार रोटी लेका है फूरा नाम नगर संसान है और दो रात रिचर घूम रहे हैं रोडों पर पूरा रामनगड फुनसान है दो रात्रिचर गुम रहे हैं तो भाई रात्रे का मज़ हम ले रहे हैं यह कुलपी है और यह बाई सोफ टेका रहा है और काफी इंजॉइव हैं फिलाल हैं और इसके बाद हम सोने जाते हैं और मिलते हैं आपको मौर्णिंग में तीन दोटे हैं बुड मौर्णिंग और अभी सुबह के साड़े तीन हो रहे हैं यानि तीन-तीस हो रहे हैं दिखाओ यह देख सकते हैं और अब यह निकल रहे हैं बाड़ी के लिए तो आप से भी सरीफ़श्ट है वीडियों पे बढ़ने रहे हैं क्योंकि हाजकल जो ब्लाउग एकात्व सब्सक्राइब होने वारा हूं और हाई यह पर्ष टाइम मैं और जल्दे उठाओं इस भाई में गारी में उठा दिया मुझे औरना मैं चलते हैं दिखाते हैं आपको सब्सक्राइब देखे आप सुबह के सड़ी तीन हो रहे हैं और यह पुचैसा रूम था हमारा काफी मज़दार रूम है और यह हमां पड़िया है पांच सोर पर के आसवास में दो तिन घंटेंगे ठीक है यह गोलरी मांगा में दिखाते हैं तो जैसे कि आप देख रहे हो यह चाता है और यह हम है और यह बारिस लगी है और हम चल रहे हैं गाड़ी तो हमारी खड़िया काफी नीचे है क्योंकि रांपनगर में एजली पार्किंग नहीं मिल पाती है तो हमने नीचे पार्क की दिए गाड़ी और भेगते भेगते जा रहे हैं भाई हम हां तो पर रख वाई और अब चलतो रहे हैं यार अब कहीं धंगड़ी का नाला ना जाए इस बात का भी डर है कि अधे और में तो कह रहा था यार कि रूख जाते हैं और कि एपर हडिवां भाई करें चलते हैं प्र चल दिये और चलिए दिखाते आपको पहाडी छेत्र पहाडी एरिया पहाडी पहाडी पहाड़ों को ठंडो पाणी निसी तो दोस्तों आर जैसे कि आप देख रहे हो सुबह सुबह बारिस काफी तेज हो रही है और हमें डर है कि काई धंगडी का नाला ना जाए और साहद आ भी गया होगा आप देख लेजिए और अब हमने गाड़ी काफी नीचे खड़ी किए अपनी तो दोस्तों सुबह के तीन तीस हो रहे हैं और जैसे कि आप देख सकते हैं पूरी रोड में कोई नहीं है फिलाल हम ही है और मुझे लगता है साहद जितनी की गाड़ियां चलेंगे वह चार या पांस बीजे के आसपास आने सुरू होंगी तो भाई हमारे हर्यों भाई सो गए थे तो बीजबीज में ब्लॉगिंग नहीं हो पाई और अभी जस उठे हैं तो यही ग्लाल वीडियो सूट कर रहे हैं और हम हैं अभी संकरपूर में कहीं पर रुकते हैं और आपको ब्यूद दिकाते हैं संकरपूर का तो दोस्तों हम संकरपूर जो मर्तुला से काफी आगे हैं हम मर्तुला काफी आजा चुके हैं और यह लोकेशन हमें दिखे हैं आप बहुत बढ़िया सुबह साइट अभी छाए वज़ रहे हैं तो देखें आप देख से हैं कितना प्यारा मौसम हो रहा है काफी बहतरीन मौसम हो रहा है ए दोस्तों यह वही सक्स है जो मुझे यहां तक लेकर आई है और आप देखिए कितना प्यारा नजारा और अगर आप उत्राखंड आ रहे हैं अगर आपको ऐसा नजारा कहीं पर मिलता है तो गाड़ी रोक के जरूर मजा लें नजारों का तो दोस्तों यार बड़े नाले आ मैं पहुंच चुका हूं दीवा डयादा यहां पे एक मंदिर है काफी अच्छा मंदिर है कहते हैं कि जोबी है यात्री इस रास्ते से अगर गुजरता है तो वह वहां पर जरूरों दम दिखाता हूं वह मंदीर और इसके बाद मैं पहुंचने वालना हों धीरोंखाल कि अज़े काफी लंबी राइड रही रामनगर शेम काफी आगया चुके हैं और बीच में हमें धनकडी का नाला ही मिलाता जो आया वाथा बट जैसे तैसा करके हमने पार किया और अभी हम पहुंचने वाले हैं बिरोखाल बिरोखाल काफी अच्छा मार्केट है और अगर आप आते हैं कभी इस इस इलाके में पोड़ी वाले बिरोखाल वाले एरिया में तो बिरोखाल में जरूर रुकें को कि वहां पे आपको वो सारी सुपधाइं मिल जाएंगी जो जल पान के लिए होनी चाहिए खाना वाना आप खा सकता हैं वहां पे और अभी आप हर्यूम भाई आप आगे दिखाएं फिलाल केमरा हमारे हर्यूम भाई ने पकड़ावा है और आप देख सकते हैं देखें मैं अगर मैं पूरे रोड की वीडियो बनाता तो वीडियो काफी लंबी हो जाती तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ कुछ पॉइंट आपको दिखाए देख सकते हैं यहीं से जाती है रामनगर के लिए और यहां अगर आप ड्राइब करते हैं तो बड़ी साथानी से करें और मोडों पर आप औरन जरूर दें आप देख सकते हैं देखें देखें बिरोखाल हम पहुंचने वाले हैं और यह बच्चे इसकूल का वेट कर रहे हैं इसकूल की बस का या फिर नॉर्मल जो परस होती है यहां पर चलती है उनका वेट कर रहे हैं बैठा वाय बचारा अगर मुझे कहता तो मैं जरूर लेके आता और मैं लेके भी आया कईयों को जिसने लिफ्ट मांगी मुझे तो मैं उसे लेके आया क्योंकि यार ऐसा है कि हमने कंधी पर तो लेके जाना है नहीं न्यू पॉइंट बेरो खाल नेक्स्टाम यहां पाएंगे तो यहां पर भी देखेंगे क्या है बट अभी नहीं अभी हमें कुछ अपने काम से जाना है तो जब वापिस हम आएंगे तो ब्लॉग बनाएंगे बहुत अच्छे अच्छे आपको दिखाएंगे अभी थोड़ा सा काम आम करना है तो उन्हें निप्टा के फिर फुर मस्ते के साथ आएंगे ब्लॉग बनाएंगे बस यही प्रहात्रा है कि वापिस आते वक्त बारिस न यहां पर थोड़ा सा रूख सकते हैं चाइपान कर सकते हैं जल पान चीसा कहते हैं और यहां पर थोड़ा सा अच्छा नजारा लगा तो मुझे लगा क्यों आपको दिखाया जाए और अभी आप देख रहे हैं दोस्तों यूट्यूब चैनल पाहरी बैक राडर अगर आप को वीडियो अच्छे लगी कि तो सब्स्प्राइब जरूर करें और लाइक जरूर करें तो हम दूरोखाल पहुंचने वाले हैं यह देखे वे आपका स्वागत है आप देख सकते हैं इस रास्ता का मुझे पता है नहीं किदर निकलता है इंधर भी निकलता होगा ठीक ही निकलता होगा अब यहां पर थोड़ा सा यार मामला ऐसे है यहां गाड़ी का ना यह दर आ रहा है क्या आवरो को लारा में बाता हैै वह किदा है भाता है रहा है रहा है रहा है एप्सकर जेला रहा है कि अरे आजा भाई यहां पर बड़ी समस्चा होती है यही सबसे बड़ी समस्चा है यहां पर बीरोकाल में क्योंकि सिंगल वे है है अबड़ी साबधानी के साथ है कि एक और आई है अब है अभी अब रिकार्डिन हो रहा है साहें ओ रहा है और पांक ही मत भांट है ठेक है उना कोई बात नहीं बाया यार उसना फिर रोग दिए कोई बात नहीं हाँ पर होता ही है यहां से कितनी दूर है यहां से दो गंटा और माले यहां से भी शाला दो गंटे था यहां से भी दो गंटे है भी एक गंटा बैज रो और एक गंटा वहां चल निकाल अब कि यह मोड इताना खराब है ना भाई साप यह मोड पेना चोटा मोड आगा पी अब यह देख यह है बीरो खाल सिद्धा दिखा बीरो खाल की मार्केट जैसे के आप देख रहे हैं काफी बढ़िया मार्केट है और दोस्तों जैसे के आपने देखा बीरो खाल की मार्केट हम रुके नहीं क्योंकि रुकना भी हमें सही ने लगा क्योंकि समय की वैल्यू थोड़ा समझते हैं हम लोग क्योंकि काम वाम भी करना है तो दोस्तों आपने देखा बीरो खाल की मार्केट आई होप आपको अच्छा लगा होगा अगर आपको अच्छा लगा होगा आप उत्रा खंड से हैं उत्रा खंड को प्यार करते हैं तो चैनल को शॉत्पैक जरूरर करें एक मारे अपना प्यारा सा लाइक जोरूर देना करें अगर आप कमेंट करोगे तो हमारा जो मनोबल है वो बढ़ेगा और हम आपके लिए ने ने ब्लॉग लेके आते रहेंगे और यार आप लोग कमेंट करते नहीं हो, बीडियो देखते नहीं हो, मन नहीं करता है तिर बनाने का, और आप लोग कहोगे, संजय भी या तुम्हारे ब्लॉग नहीं आ रहे हैं, अरे ब्लॉग किसके लिए डालता हूं, आप लोग के लिए आप देखोगे नहीं, तो यार क् पाइटा डालनेगा तो आप सभी से रिक्वेश्ट है मेरी ये तीन तीन चार सार पाफ़ाँ जार का गारी का जो तेल खर्च कर रहा हूं सिर्फ आप के लिए और किस के लिए और आप लोग देखते ही और वीडियो को तो बीडियो को देखें तो चलिए दिखाते हैं आपको दोर्गट